WHO World Health Organization ने तंबाकू कंट्रोल मेजर की रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में बेंगलुरु को स्पेशल मेंशन किया गया है क्योंकि बेंगलुरु में ड्राइवर अपने व्हीकल्स में नो स्मोकिंग साइन लगाते हैं, जिससे स्मोकिंग में 27 परसेंट की कमी आई है। 15 साल पहले WHO ने एम पावर मेजर को इम्प्लीमेंट किया था और इंडिया ने इसे बहुत ही अच्छी तरह से लागू किया है। WHO ने इसकी भी सराहना की। WHO report के आधार पर 2007 से लेकर 2021 तक स्मोकिंग में 22.8 परसेंट से 17 परसेंट तक की कमी आई है। दुनिया का सबसे हैवीएस्ट एनिमल ब्लू व्हेल को माना जाता है, लेकिन अब नहीं। नेचर नाम के एक जर्नल ने ये दावा किया है कि नया फॉसिल जो कि पैरासिटस क्लोसस नाम की व्हेल का है, जो कि लगभग उनतालीस मिलियन ईयर पहले था। इस फॉसिल का भार लगभग 340 टन का है, जबकि ब्लू व्हेल लगभग 100 से 150 टन तक की होती है। 2018 में राजस्थान जैसलमेर में हुई थी खुदाई, जिसमें मिले थे डायनासोर्स के फॉसिल। इसकी रिपोर्ट अब सामने आई है। ये फॉसिल्स आईआईटी रुड़की और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को मिले थे। एक सौ सड़सठ मिलियन ईयर पुरानी चट्टान से मिले थे ये फॉसिल्स, जिन्हें अब थायरोसिरस इंटीगस का नाम दिया गया है। ये इंडिया में मिले अब तक के सबसे पुराने फॉसिल्स बताए जा रहे हैं। इससे पहले ऐसे फॉसिल साउथ अमेरिका, अफ्रीका और चाइना में पाए गए थे। ये डायनासोर्स प्लांट ईटिंग डायनासोर्स की कैटेगरी में आते हैं। नॉर्थ इंडिया का पहला river rejuvenation project Devika complete होने वाला है। इसे नमामि गंगा प्रोजेक्ट से लॉन्च किया गया था। देविका नदी जो कि एक टाइम पर बहुत ही गंदी हो चुकी थी, उसकी सफाई का काम इस प्रोजेक्ट के अंदर शुरू किया गया। ये नदी जम्मू कश्मीर के उधमपुर के सुधा महादेव मंदिर से शुरू होती हुई रावी नदी में मिल जाती है। इस नदी को साफ रखने के लिए उसके ऊपर बहुत सारी डेवलपमेंट्स की गई, जैसे कि बाथिंग घाट्स बनाना, नेचुरल वाटर बॉडीज को साफ रखना, क्रीमेशन ग्राउंड्स बनाना, वेस्ट मैनेजमेंट की ट्रीटमेंट करना, सीवेज की ट्रीटमेंट करना, hydro power plant, solar power plant और भी बहुत कुछ। इस नदी का काम जल्दी ही खत्म होने वाला है। उसकी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें daily spot. National capital the territory of Delhi amendment bill की चर्चा पूरे देश में हो रही है। ये बिल लोकसभा और राज्यसभा से पास होकर अब प्रेसिडेंट के पास साइन के लिए है। इस बिल का मुख्य लक्ष्य दिल्ली को भ्रष्टाचार मुक्त बनाना है।
बिल के तहत तीन लोगों की अथॉरिटी होगी, Delhi CM, chief secretary of Delhi, principal home secretary of Delhi. President के साइन होते ही इस बिल को एलजी के पास रिकमेंडेशन के लिए भेजा जाएगा। बाद में फाइनल वोटिंग के आधार पर इस बिल को मान्यता दी जाएगी। इस बिल के पास होते ही transfer and posting, matter related to vigilance, disciplinary procedures and group A all India services की पावर्स दिल्ली गवर्नमेंट के पास हो, या फिर यूं कहें कि इस बिल से दिल्ली की सत्ता सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली जाएगी।